हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने हाजिर हूँ कि आज अभी एक घंटे के बाद Class 10th और Class 12th के रिजल्ट्स आने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि अगर आपके रिजल्ट कुछ भी आते हैं, एनीथिंग, कुछ भी आपके रिजल्ट्स आ जाए, आप चाहे फेल हो जाएं, चाहे आपके परसेंटेज थोड़े कम आ जाएं या परसेंटेज ज़्यादा आ जाएं, किसी भी सिचुएशन में कितने से बुरे से बुरा आपका रिजल्ट आ जाए, पर कभी अपने आप को इससे नुकसान पहुंचाने की कोशिश मत करना। बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ ये होता है कि उनके जो एक्सपेक्टेड मार्क्स होते हैं कि इतने मार्क्स मुझे मिलने वाले हैं, और अगर वो नहीं मिल पाता है तो वो समझते हैं कि मेरी लाइफ ख़त्म है, अब मेरी लाइफ का कोई मतलब नहीं है। ऐसा नहीं है मेरे दोस्त। ये जो रिजल्ट्स होते हैं ना, ये कागज़ के एक टुकड़े हैं, बट आपकी जो लाइफ है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके लाइफ में क-, पढ़ा ही नहीं, जो स्कूल ही नहीं गए और आज दुनिया के टॉप लेवल पे पहुंचे हुए हैं। तो कभी भी एक छोटे से रिजल्ट के टुकड़े के लिए अपने आप को ख़त्म करने, अपने आप को नुकसान पहुंचाने जैसे चीज़ों के बारे में सोचना मत। वो तो केवल एक कागज़ का टुकड़ा है, बट आप तो अपने पेरेंट्स के लिए उनके जिगर के टुकड़े हो यार। आप एंड कर लेते हो अपनी लाइफ को, क्योंकि अब भी आपके पास वो समझ नहीं है कि लाइफ इसके बगैर भी चला, चल सकती है। अगर ये चीज़ें स्ट-, जो STUDY आप करते हो, जो पढ़ते हो, अगर ये ना भी हो तो भी आप अपनी लाइफ में बेहतर से बेहतर कर सकते हो। तो ये अपने अंदर सोच जरूर डेवलप कीजिए कि रिजल्ट्स कुछ भी हों वो डिफाइन नहीं करते कि आपकी लाइफ कैसी होने वाली है। आपके एफर्ट, आपने क्या सीखा है वो डिफाइन करेगा कि आप लाइफ में सक्सेसफुल होंगे या नहीं होंगे। क्योंकि कागज़ के इन टुकड़ों की वैल्यू बस वहीं तक है, उससे ज़्यादा नहीं। वो केवल आपको एक सिंबल देते हैं कि हाँ आपने STUDY किया हुआ है, क्या आपने मेहनत किया हुआ है, वो आपके एफर्ट का नतीजा है। अगर वो गलत भी हो गया, आपने एफर्ट नहीं भी किया हुआ है, वो गलत भी हो गया रिजल्ट, तो भी आप आगे एफर्ट करके उस रिजल्ट को बदल सकते हैं, अपनी लाइफ में कुछ अचीव कर सकते हैं, अपनी लाइफ में आपके बहुत कुछ अचीव हो सकता है। तो बस मैं यही कहने आया था आज आपसे कि रिजल्ट्स आपके कुछ भी हों, ये डिफाइन नहीं करते कि आप कौन हो। रिजल्ट्स कुछ भी हों, बी हैप्पी और आगे उसको और बेहतर बनाने की आप कोशिश कर सकते हो। तो कभी भी खुद को नुकसान पहुंचाने के बारे में मत सोचना, इस बात पर गौर करना प्लीज़।